नमस्कार। इस वीडियो में मैं आपको कर्ज मुक्ति के उपायों के बारे में जानकारी दे रहा हूँ। जन्मपत्री में छठा स्थान ऋण, रोग व शत्रुओं से संबंधित होता है। ये तीनों मनुष्य के जीवन की मूलभूत कठिनाइयाँ हैं। पर कुछ व्यक्तियों को अपनी जरूरतों के लिए ऋण लेना पड़ता है। कुछ व्यक्ति अपने बिजनेस की जरूरतों को पूरा करने के लिए ऋण लेते हैं। कुछ अपनी पारिवारिक जिम्मेदारियाँ जैसे परिवार में किसी की बीमारी, विवाह या अन्य आवश्यक कार्यों के लिए तथा कुछ शिक्षा या भवन या भूमि की खरीद अथवा निर्माण के लिए ऋण लेते हैं। ऋण लेते समय प्राय व्यक्ति उसे वापस करने की भी योजनाएँ बनाता है, परंतु कई बार परिस्थितियाँ इतनी विकट हो जाती हैं कि ऋण वापस करना मुश्किल हो जाता है और ऋण का ब्याज चुकाना मुश्किल हो जाता है। कुछ व्यक्ति एक ऋण चुकाने के लिए दूसरा ऋण लेते हैं तथा कुछ व्यक्तियों द्वारा ऋण न चुकाने की स्थिति में ब्याज इतना बढ़ जाता है कि ऋण चुकाना असंभव हो जाता है। वास्तव में ऋण, रोग व शत्रु मनुष्य का जीवन लगभग नरक तुल्य कर देते हैं। प्राय यह प्रयास रहना चाहिए कि व्यक्ति को ऋण लेना ही न पड़े। यदि विकट परिस्थितियों के कारण ऋण ले लिया है तो उस ऋण को चुकाना मनुष्य का पहला काम होना चाहिए। यदि आप ऋण के बोझ तले दब गए हैं तो आप इससे किस प्रकार निकल सकते हैं? मैं कुछ ऐसे उपाय बता रहा हूँ जो ऋण मुक्ति के लिए अत्यंत लाभदायक हैं। ऋण मुक्ति का सबसे अच्छा तरीका है अपनी आय में वृद्धि करना और ऋण को समाप्त कर देना। आय में वृद्धि करने के लिए आप माता लक्ष्मी जी के इन मंत्रों में से किसी भी मंत्र का प्रतिदिन जप करें। इसके प्रभाव से आपकी आय में वृद्धि होने लगेगी। मंत्र है ओम हरिंग श्रीं नमः। दूसरा मंत्र है ओम हरिंग क्लीं श्रीं नमः। तीसरा मंत्र है ओम श्रीं हरिंग श्रीं कमले कमलालये प्रसीद प्रसीद श्रीं हरिंग श्रीं ओम महालक्ष्मी नमः। चौथा मंत्र है ओम हरिंग श्रीं क्लीं। आप इनमें से किसी भी मंत्र का प्रयोग कर सकते हैं। भगवान गणेश को विघ्नहर्ता व ऋणहर्ता कहा गया है। भगवान गणेश की पूजा उपासना करके भी आप ऋण से मुक्ति प्राप्त कर सकते हैं। गणेश जी के मंत्र हैं ओम गंग गणपतये नमः। दूसरा मंत्र है ओम वक्रतुंडाय नमः।
तीसरा मंत्र है, ओम हरिंग क्लिंग ग्लौंग गंग गणपति वर वर्द सर्वजने मे वसमानय स्वाहा। चौथा मंत्र है, ओम हरिंग ग्रिंग हरिंग। पांचवा मंत्र भी आप जप कर सकते हैं, यह है, ओम वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि संप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्व कार्येषु सर्वदा। अब ऋण मुक्ति के लिए एक विशेष प्रयोग बता रहा हूं। यह प्रयोग आप किसी भी त्रयोदशी को रात्रि के समय आरंभ करें। इसमें आपको 11 दीपक, कुछ अक्षत तथा दक्षिणवर्ती शंख की आवश्यकता होगी। यह प्रयोग आप रात्रि को लगभग 9 बजे आरंभ करें। स्नान आदि से निवृत्त होकर पीला आसन बिछाएं, उत्तर दिशा की ओर मुंह करके बैठें, अपने सामने चौकी पर सफेद वस्त्र बिछाकर दक्षिणवर्ती शंख रखें तथा उसके सामने 11 तेल के दीपक जलाएं। एक प्लेट पर लाल स्वास्तिक बनाकर उस पर अक्षत व फूल चढ़ाएं तथा एक एक अक्षत व फूल दक्षिणवर्ती शंख में छोड़ते जाएं। मंत्र है ओम श्रीं हरीं श्रीं ओम नमः। इस प्रयोग में लगभग आधा घंटा लगेगा। इस अवधि में आपने जो भी अक्षत दक्षिणवर्ती शंख में डाले हैं, दूसरे दिन उन्हें निकालकर पक्षियों को डाल दें। शेष बची हुई सामग्री, फूल आदि आप कहीं भी निर्जन स्थान में छोड़ दें या जल में प्रवाहित कर दें। यदि संभव हो सके तो आटे के पेड़े में गुड़ डालकर गाय को खिला दें। यह प्रयोग आप 21 दिन लगातार करें। इस अवधि में आपको इस प्रयोग के सकारात्मक परिणाम मिलने आरंभ हो जाएंगे। परिणाम आपकी श्रद्धा व कार्यविधि पर निर्भर करते हैं। अंतिम दिन आपने जो अक्षत दक्षिणवर्ती शंख में चढ़ाए हैं, उन्हें शंख सहित अपने पूजा स्थान में स्थापित कर दें। उसके पश्चात भी प्रतिदिन इस मंत्र का नियमित जप करते रहें। सफलता अवश्य मिलेगी, यह विश्वास रखें। जब ऋण चुक जाए तो आनंदपूर्वक अपना जीवन जिएं। वीडियो अंत तक देखने और समझने के लिए धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें।